Hello everyone, Geo Concepts नामक इस चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम सैमसन फ्लेमस्टीड के सिनुसॉइडल प्रक्षेप पर चर्चा करेंगे, जिसे संक्षेप में सिनुसॉइडल प्रक्षेप कहते हैं। इस प्रक्षेप की रचना विधि को डिजिटल माध्यम से प्रदर्शित भी किया जाएगा। जैसा कि आपको पहले बताया जा चुका है, मानचित्र प्रक्षेप ग्लोब पर बनी हुई अक्षांश और देशांतर रेखाओं को प्रकाश के माध्यम से कागज़ की एक समतल सतह पर जब प्रक्षेपित करके बनाया जाता है तो इसे हम मानचित्र प्रक्षेप का नाम देते हैं। रचना विधि के आधार पर ये प्रक्षेप चार प्रकार के हो सकते हैं, जैसे बेलनाकार प्रक्षेप, शंक्वाकार प्रक्षेप, खमध्य प्रक्षेप और रूढ़ प्रक्षेप। इस वीडियो में हम रूढ़ प्रक्षेप पर चर्चा करेंगे। रूढ़ प्रक्षेप कई प्रकार के होते हैं, जैसे मॉलवीड प्रक्षेप, ग्लोबुलर प्रक्षेप, सैमसन फ्लेमस्टीड के सिनुसॉइडल प्रक्षेप। इस वीडियो में हम सैमसन फ्लेमस्टीड के सिनुसॉइडल प्रक्षेप पर चर्चा करेंगे विस्तार से। इस प्रक्षेप के निर्माण में ज्यावक्रों अर्थात साइन कर्व्स का इस्तेमाल किया जाता है, जिसके कारण इसे सिनुसॉइडल प्रक्षेप या ज्यावक्रीय प्रक्षेप भी कहते हैं। यह एक समक्षेत्र प्रक्षेप है। इस प्रक्षेप को सर्वप्रथम 1650 में फ्रांसीसी मानचित्रकार निकोलस सैमसन ने बनाया था और इसके लगभग 50 वर्षों बाद प्रसिद्ध ब्रिटिश खगोलविद जॉन फ्लेमस्टीड ने इस प्रक्षेप का प्रयोग किया था। इसी कारण से इन्हीं दोनों विद्वानों के नाम पर इस प्रक्षेप का नाम सैमसन फ्लेमस्टीड का प्रक्षेप भी रखा गया है। आइए एक उदाहरण के माध्यम से सिनुसॉइडल प्रक्षेप की निर्माण प्रक्रिया को समझने का प्रयास करते हैं। प्रश्न इस प्रकार है, एक अनुपात दो सौ पचास मिलियन की मापनी पर विश्व का मानचित्र बनाने के लिए एक सिनुसॉइडल प्रक्षेप की रचना कीजिए, जिसका अक्षांशीय अंतराल 15 डिग्री तथा देशांतरीय अंतराल 30 डिग्री का होना चाहिए। सिनुसॉइडल प्रक्षेप की रचना करने के लिए सबसे पहले हमें तीन गणनाएं करनी होती हैं। नंबर एक, ग्लोब की त्रिज्या का ज्ञात करना। नंबर दो, भूमध्य रेखा की लंबाई ज्ञात करना। नंबर तीन, केंद्रीय मध्याह्न अर्थात जीरो डिग्री देशांतर की लंबाई कितनी होगी उसे ज्ञात करना। तो सबसे पहले हम ग्लोब की त्रिज्या निकालते हैं। ग्लोब की त्रिज्या ज्ञात करने के लिए हम पृथ्वी की वास्तविक त्रिज्या, जो कि 640 मिलियन सेंटीमीटर या फिर 250 मिलियन इंच है, उसको दिए गए प्रदर्शक भिन्न से मल्टीप्लाई कर देते हैं, गुणा कर देते हैं और इस प्रकार वैल्यू रखने पर हमारे ग्लोब की त्रिज्या निकल के आई है 2.56 सेंटीमीटर। ग्लोब की त्रिज्या ज्ञात करने के उपरांत हमें अपने प्रक्षेप पर भूमध्य रेखा की लंबाई कितनी होगी उसे ज्ञात करना होता है। भूमध्य रेखा की लंबाई ज्ञात करने का फॉर्मूला है टू पाई are.
यहाँ टू की वैल्यू टू, पाई की वैल्यू बाईस बट्टा सात और आर की वैल्यू दो दशमलव पाँच छः सेंटीमीटर। फॉर्मूले में वैल्यूज़ रखने के बाद भूमध्य रेखा की लंबाई निकल के आई है सोलह दशमलव जीरो नौ सेंटीमीटर। अब हमारे प्रक्षेप पर केंद्रीय मध्याह्न अर्थात जीरो डिग्री देशांतर की लंबाई कितनी होगी उसे ज्ञात कर किया जाता है और इसे ज्ञात करने का फॉर्मूला है two pi r divide by two, अर्थात भूमध्य रेखा की जो भी लंबाई है उसको दो से भाग दे देंगे तो जो भी मूल्य निकल के आएगा वही हमारी केंद्रीय मध्याह्न की लंबाई होगी। और यहाँ केंद्रीय मध्याह्न की लंबाई निकल के आई है आठ दशमलव जीरो चार पाँच सेंटीमीटर। प्रक्षेप से संबंधित गणना होने के बाद आइए सिनुसॉइडल प्रक्षेप की रचना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें पेज के चारों तरफ एक सेंटीमीटर का गैप लेके पेज का बॉर्डर बनाएंगे। इसके उपरांत दो दशमलव पाँच छः सेंटीमीटर की त्रिज्या लेके एक वृत्त का निर्माण करेंगे जिसका केंद्र ओ होगा। अब इस वृत्त का क्षैतिज व्यास खींचेंगे ए बी, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाया गया है। इसके उपरांत एक वर्टिकल व्यास अर्थात लंबवत व्यास खींचेंगे एन एस। अब क्योंकि हमें प्रश्न में अक्षांशीय अंतराल पंद्रह डिग्री लेने के लिए कहा गया है, अब हम आधार रेखा ए बी से जीरो को केंद्र मानकर पंद्रह पंद्रह डिग्री के अंतराल पर कोणों का निशान लगाएंगे, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाया गया है, और इसके उपरांत उन कोणों के अक्षांशीय मान वहां लिख दिए जाएंगे। अब केंद्र से खींचे गए प्रत्येक कोण के वृत्त पर प्रतिच्छेदन बिंदु को एक नाम दे दिया जाएगा, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाया गया है। प्रश्न के अनुसार हमें देशांतरीय अंतराल 30 डिग्री का रखना है, अतः यहाँ पर बिंदु B और F के बीच की जो दूरी है अर्थात 30 डिग्री के कोण के द्वारा जो वृत्तांश है उसकी दूरी को नापेंगे और उतनी दूरी को त्रिज्या मानकर एक सेमी सर्कल का निर्माण करेंगे, जैसा कि स्क्रीन पर नीले रंग के सेमी सर्कल या अर्धवृत्त के द्वारा दर्शाया गया है। अब नीले रंग के सेमी सर्कल के द्वारा विभिन्न कोणों को जिस स्थान पर प्रतिच्छेद किया गया है उन बिंदुओं से रेखा एन एस पर लंब गिराएंगे, जैसा कि स्क्रीन पे आपको दर्शाया गया है। यहाँ 15 डिग्री के एंगल के द्वारा नीले रंग के सेमी सर्कल पर जहाँ प्रतिच्छेद किया जा रहा है वहाँ से रेखा एन एस पर एक लंब गिराया गया है, जिसको रेखा पी पी डैश का नाम दिया गया है और इसे ब्राउन कलर की रेखा के द्वारा दर्शाया गया है। इसी प्रकार 30 डिग्री के प्रतिच्छेदन बिंदु से जो लंब गिराया है उसे ग्रीन कलर की रेखा के द्वारा दर्शाया गया है। 45 डिग्री के प्रतिच्छेदन बिंदु से गिराए गए लंब को नीले रंग की रेखा के द्वारा दर्शाया गया है और 60 डिग्री के प्रतिच्छेदन बिंदु से गिराए गए लंब को लाल रंग की रेखा से दर्शाया गया है, जबकि 75 डिग्री के एंगल की प्रतिच्छेदन बिंदु से एन एस रेखा पर गिराए गए लंब को स्काई ब्लू कलर की रेखा से दर्शाया गया है।
यहाँ 15 डिग्री से 75 डिग्री के कोणों के द्वारा सेमी सर्कल के प्रतिच्छेदन बिंदु से जो लंब गिराए गए हैं उनके नाम क्रमशः P, P dash, Q, Q dash, R, R dash, S, S dash और T, T डैश। अब एक नए पेज पर पेज के बीचों बीच एक क्षैतिज रेखा खींचेंगे जिसकी लंबाई 16.09 सेंटीमीटर होगी और यह हमारे प्रक्षेप पर भूमध्य रेखा को दर्शाएगी। इस रेखा का नाम ए बी है और इसका केंद्रीय बिंदु ओ है। अब एक रेखा एन एस खींचेंगे जो कि रेखा ए बी पर लंब होगी और बिंदु ओ से होकर गुजरती होगी। यह रेखा एन एस हमारे प्रक्षेप पर केंद्रीय मध्याह्न अर्थात जीरो डिग्री देशांतर रेखा को प्रदर्शित करती है, जिसकी लंबाई हमने ज्ञात की है आठ दशमलव जीरो पाँच सेंटीमीटर। अब क्योंकि इस केंद्रीय मध्याह्न या जीरो डिग्री देशांतर रेखा की कुल लंबाई आठ दशमलव जीरो पाँच सेंटीमीटर है और इसके द्वारा दोनों गोलार्धों को मिलाकर हम कुल 180 अक्षांशों को दिखा सकते हैं एक एक डिग्री के अंतराल पर। अतः 15 डिग्री के अंतराल पर बने हुए दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी कितनी होगी, इसको स्क्रीन पर दिखाए गए फॉर्मूले से निकाल सकते हैं। जैसा कि स्क्रीन पर दिखाया गया है, आठ दशमलव जीरो पाँच सेंटीमीटर को गुणा कर देंगे 15 से और डिवाइड करेंगे 180 से, तो दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी निकल के आएगी जीरो दशमलव छः सात सेंटीमीटर, जो कि 15 डिग्री के अंतराल पर बने हुए दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी है। अब जीरो दशमलव छः सात सेंटीमीटर का प्रकार खोलेंगे और बिंदु ओ से ए बी रेखा के दोनों ओर रेखा एन एस पर छः छः निशान चिन्हित करेंगे, जैसा कि स्क्रीन पे दिखाया गया है। अब रेखा ए बी के समानांतर रेखाएं खींची जाएंगी जो कि एन एस रेखा पर लगाए गए विभिन्न चिन्हों से होकर गुजरेंगी और ये समानांतर सीधी रेखाएं हमारे प्रक्षेप पर विभिन्न अक्षांश रेखाओं को दर्शाएंगी। अब इस प्रक्षेप पर हम देशांतर रेखाओं को निर्धारित करेंगे, उनकी स्थिति को दर्शाएंगे। अब रेखा ए बी को, जो कि हमारे प्रक्षेप पर भूमध्य रेखा को दर्शाती है और इसे स्क्रीन पर नीले रंग की रेखा के द्वारा प्रदर्शित किया गया है, इस रेखा को हम बराबर 12 भागों में विभाजित कर लेंगे, क्योंकि हमारा देशांतरीय अंतराल 30 डिग्री का है और इस पूरी रेखा के द्वारा हम 360 डिग्री देशांतर को दर्शाते हैं। इस प्रकार कुल 360 देशांतरों को जब हम 30 से डिवाइड करेंगे तो शेषफल आता है 12। अतः ए बी रेखा को 12 बराबर भागों में अगर बांट दिया जाए तो प्रत्येक विभाग या प्रत्येक भाग 30 डिग्री देशांतर को दर्शाएगा। अब पिछले डायग्राम में जो कि यहाँ स्क्रीन पे दिखाया गया है, उसमें 15 डिग्री के कोण के द्वारा जो लंब गिराया गया था, जिसे रेखा पी पी डैश के नाम से दर्शाया गया है, इतनी रेखा का प्रकार खोलेंगे और यहाँ 15 डिग्री के दोनों अक्षांश रेखाओं पर एन एस रेखा के दोनों ओर छः छः चिन्ह लगाएंगे, जैसा कि स्क्रीन पे दिखाया गया है। इसी प्रकार 30 डिग्री की जो अक्षांश रेखाएं हैं उस पर क्यू क्यू डैश की रेखा जो कि हरे रंग के द्वारा दर्शाई गई है उतनी दूरी का प्रकार खोलेंगे और यहाँ 30 डिग्री के अक्षांश रेखाओं पर एनएस रेखा के दोनों ओर 6-6 निशान चिन्हित करेंगे। इसी प्रकार से 45 डिग्री, 60 डिग्री और 75 डिग्री के अक्षांशों पर देशांतर रेखाओं की स्थिति को दर्शाने के लिए चिन्ह लगाए जाएंगे, जैसा कि स्क्रीन पे दिखाया गया है। इस प्रकार हमारे प्रक्षेप के सभी अक्षांशों पर देशांतर रेखाओं की दूरी निर्धारित हो गई है या चिन्हित कर दी गई है। अब बिंदु N से शुरू करते हुए और पेज के सबसे बाईं ओर के जो चिन्ह हैं देशांतर रेखाओं के, उनको मिलाते हुए पेंसिल की सहायता से बिल्कुल हल्के हाथ से उसको मिलाते हुए एक कर्व का निर्माण करेंगे या वक्र का निर्माण करेंगे, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाया गया है। इसी प्रकार सभी अक्षांशों पर लगाए गए समान क्रम के देशांतरीय चिन्हों को मिलाते हुए विभिन्न कर्वों का या दीर्घवृत्तों का निर्माण करेंगे, जैसा कि स्क्रीन पे दिखाया गया है। अब इस प्रक्षेप की जो बाहरी देशांतर रेखा है, सबसे बाहरी जो देशांतर रेखा है, उसके बाहर निकलने वाली विभिन्न अक्षांश रेखाओं को रबड़ से मिटाकर साफ कर देंगे। अब इस प्रक्षेप पर सबसे बाईं ओर की जो देशांतर रेखा है वो 180 डिग्री वेस्ट को यानी पश्चिमी देशांतर को दर्शाती है। उसके उपरांत प्रत्येक देशांतर पर 30 डिग्री के अंतराल पर उसके कोणीय मान वहाँ लिख दिए जाएंगे। इसके उपरांत विभिन्न अक्षांशों के अक्षांशीय मान डिग्री में वहाँ पर नोट कर दिए जाएंगे या लिख दिए जाएंगे, जैसा कि स्क्रीन पे दर्शाया गया है। अब इस प्रक्षेप के आधार में इस प्रक्षेप का मापक जो कि आर एफ एक अनुपात दो सौ पचास मिलियन है लिख दिया जाएगा और इसके शीर्ष भाग में इस प्रक्षेप का नाम लिख दिया जाएगा जो कि सैनसन फ्लेमस्टीड Sinusoidal Projection है। इस प्रकार हमारा प्रक्षेप बनकर तैयार हुआ। इस प्रक्षेप के मुख्य लक्षणों की बात करें तो इस प्रक्षेप में सभी अक्षांश रेखाएं सरल रेखा के रूप में दिखाई जाती हैं जो कि भूमध्य रेखा के समानांतर होती हैं और इनके बीच की जो दूरी है वो भी समान रहती है। सभी अक्षांश रेखाओं की लंबाई और उनके बीच की दूरी मापनी के अनुसार शुद्ध होती है। जबकि इस प्रक्षेप पर देशांतर रेखाओं की बात करें तो केंद्रीय मध्याह्न रेखा जो कि 0 डिग्री देशांतर को दर्शाती है एक सीधी सरल रेखा के रूप में होती है। इसकी लंबाई भूमध्य रेखा से आधी होती है और यह रेखा सभी अक्षांशों को समकोण पर काटती है। जबकि शेष देशांतर रेखाओं की बात करें तो वो कर्व के रूप में होते हैं, वक्र के रूप में होते हैं। जबकि किसी भी एक अक्षांश पर दो देशांतर रेखाओं की दूरी हमेशा समान रहती है, लेकिन भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी लगातार कम होती जाती है। इस प्रक्षेप के गुणों की बात करें तो इस प्रक्षेप पर सभी अक्षांशों पर मापनी शुद्ध होती है, जबकि देशांतर रेखाओं में केंद्रीय मध्याह्न रेखा उस पर मापनी शुद्ध होती है और उससे दूर जाने पर सभी देशांतरों पर मापनी बढ़ती जाती है।
यह प्रक्षेप एक समक्षेत्र प्रक्षेप है जिसे homolographic Projection भी कहते हैं। इस प्रक्षेप के मुख्य दोष ये हैं कि इस पर केंद्रीय मध्याह्न रेखा से दूर जाने पर मापनी बहुत अधिक विकृत हो जाती है। परिणाम इसका यह होता है कि बाहरी क्षेत्र जो होते हैं या बाहरी सीमाओं की तरफ जो देश प्रदर्शित किए जाते हैं इस प्रक्षेप पर, उनकी आकृति बहुत ज़्यादा विकृत हो जाती है। इस प्रक्षेप पर दिशा भी शुद्ध रूप से नहीं दर्शाई जा सकती। इस प्रक्षेप के उपयोगिता की बात करें या उपयोग की बात करें तो इस प्रक्षेप पर संसार के वितरण मानचित्र बनाए तो जा सकते हैं, लेकिन सीमावर्ती क्षेत्रों में बहुत अधिक विकृति आने के कारण इस प्रक्षेप की तुलना में मॉलवीड प्रक्षेप पर संसार के वितरण मानचित्र बनाने के लिए उसका अधिक प्रयोग किया जाता है। अर्थात संसार के वितरण मानचित्र को बनाने के लिए सिनुसॉइडल प्रक्षेप की तुलना में मॉलवीड प्रक्षेप को अधिक तवज्जो दी जाती है। इस प्रक्षेप का प्रयोग मुख्य रूप से उन महाद्वीपों को प्रदर्शित करने के लिए किया जाता है जिनका विस्तार भूमध्य रेखा के दोनों ओर हो तथा पूर्व पश्चिम दिशा में उनका विस्तार कम हो, जैसे अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका आदि। इन क्षेत्रों के समक्षेत्र मानचित्र बनाने के लिए सिनुसॉइडल प्रक्षेप का विशेष रूप से उपयोग किया जाता है। इस वीडियो के बारे में अपने बहुमूल्य विचार व्यक्त करने के लिए या फिर किसी प्रकार का सुझाव देने के लिए कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दें।